दोस्तों, Chaitra Navratri में आपने भूल कर भी ये काम नहीं करने हैं, नहीं तो माता रानी नाराज़ हो सकती हैं। आपने कौन से काम नहीं करने मैं आप लोगों से आज शेयर करूंगी। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बता दूं। नमस्कार दोस्तों, मैं वीना गौतम। कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मेरे चैनल ChangeyourFortune में स्वागत है। अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलते रहे। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ और मैं आपको बताऊंगी कि कौन से वो काम हैं जो आपको नहीं करने हैं अष्टमी और नवमी वाले दिन। Chaitra Navratri की अष्टमी उनतीस मार्च को और नवमी तीस मार्च को मनाई जाएगी। अष्टमी के दिन माँ माँ गौरी, जबकि नवमी के दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। नवरात्रि में अष्टमी और नवमी दोनों दिन का विशेष महत्व होता है। दोस्तों, Chaitra Navratri के नौ दिन बहुत शुभ और पवित्र होते हैं। इन नौ दिनों में कुछ नियमों का पालन करना बहुत ही ज़रूरी होता है। इस पर नवरात्रि की अष्टमी और नवमी तिथि तो विशेष होती है। इन दोनों तिथियों पर माता रानी की विशेष पूजा अर्चना की जाती है, साथ ही हवन और कन्या पूजन किया जाता है। इस बार Chaitra Navratri की अष्टमी और नवमी उनतीस मार्च और तीस मार्च को पड़ रही है। उनतीस मार्च अष्टमी को महागौरी और तीस मार्च को नवमी को माँ सिद्धिदात्री का पूजा की जाएगी। धर्मशास्त्रों में अष्टमी नवमी को लेकर कुछ नियम बताए गए हैं। नवरात्रि में अष्टमी और नवमी दोनों दिन का विशेष महत्व होता है। इन दोनों दिन कन्या पूजन और हवन आदि किए जाते हैं। अष्टमी और नवमी के दिन कई नियमों का पालन करना ज़रूरी होता है। तो आइए मैं बताती हूँ कि इन दिनों में कौन से काम आपको नहीं करने हैं और कौन से काम नहीं करने चाहिए आपको। इन दोनों दिनों में देर तक सोने से बचना चाहिए। इस दिन सुबह जल्दी स्नान करके माता रानी का पाठ करें। यदि व्रत नहीं रखा हो तो जल्दी स्नान करके पूजा अवश्य कर लें। दोस्तों, महानवमी के दिन काले रंग के कपड़े ना पहने। इस दिन बैंगनी या जामुनी रंग पहनना शुभ होता है और यह रंग माँ सिद्धिदात्री को प्रिय है, इसलिए इसी रंग के कपड़े पहनकर पूजा करें। माँ महागौरी और सिद्धिदात्री की पूजा पूरे तन और मन के साथ करनी चाहिए। पूरे भक्ति भाव से दुर्गा चालीसा और दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। इस दौरान मन बिल्कुल केंद्रित होना चाहिए। पूजा के दौरान किसी से बात ना करें। दोस्तों, आपने एकाग्र मन से पूजा करनी है, मन में नेगेटिविटी नहीं लानी है और मन को पूरा अपनी माता की पूजा में आपने लगा देना है। दोस्तों, अष्टमी या फिर महानवमी के दिन हवन पूजन जरूर करना चाहिए। इसके बिना नवरात्रि की पूजा पाठ अधूरी माने जाते हैं। हवन के दौरान इस बात का विशेष ध्यान रखें कि हवन सामग्री कुंड के बाहर न गिरे। जो भी आप हवन सामग्री डालें वो कुंड के अंदर ही गिरे, जो इसमें आप हवन करेंगे उसके अंदर पड़े, बाहर नहीं गिरे बिल्कुल भी।
अष्टमी का व्रत रखा है तो महानवमी के दिन कन्या पूजन और उन्हें विदा करने के बाद ही व्रत का विधिवत पारण करें, इससे माता रानी का आशीर्वाद आपको मिलेगा। नवमी के दिन कोई नया काम करने की मनाही होती है। मान्यताओं के मुताबिक नवमी खाली तिथि होती है, मतलब ये कि इस दिन किए गए कार्य में सफलता नहीं मिलती है। इस बात का विशेष ध्यान कर रख के आपने कोई काम नहीं करना है, यानी कि शुभ काम आपने कोई भी नहीं करना है। इस दिन का ये दिन जो है खाली होता है, खाली माना जाता है इस दिन को। दोस्तों, नवमी के दिन लौकी का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर अष्टमी का व्रत रखा है तो महानवमी के दिन पारन में हलवा, पूरी और चने से ही व्रत खोलना चाहिए। अष्टमी का व्रत रखा है तो महानवमी के दिन कन्या पूजन करें। दो से नौ साल तक की कन्याओं को खीर पूड़ी खिलाएं, अपनी सामर्थ्य के अनुसार भेंट दें। दोस्तों, ये वीडियो यहीं तक थी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.